Subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Welcome friends, सो स्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करने वाली एक टेबलेट के बारे में जानेंगे, जो टेबलेट दो अलग अलग दवाओं का कॉम्बिनेशन है और वे दवाइयां हैं Acebrophylline तथा montelukast. इसी Acebrophylline montelukast कॉम्बिनेशन की टेबलेट की पूरी डिटेल हम इस वीडियो में जानेंगे, जैसा कि ये दोनों ही दवाइयां क्या है, किस तरह से कार्य करती है, इस टेबलेट में क्या क्या स्ट्रेंथ में मिलाई गई है, यह क्या नाम से हमें मेडिकल स्टोर मिल जाती है, क्या brand names होती है, यूजर्स को पूरे विस्तार से किन किन बीमारियों में प्रयोग लिया जाता है, साइड इफेक्ट क्या होता है, इसकी डोज क्या होती है, कितनी मात्रा में लिया जाता है और कितनी उम्र के व्यक्ति को इसे दिया जा सकता है, ये बातें और इसके अलावा अन्य महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी इस टेबलेट पर हम आपको मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपने YouTube channel learn about medicine. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। इस टेबलेट में Acebrophylline एक ज़ैंथिन डेरिवेटिव दवा है जिसे ब्रोंकोडायलेटर क्लास में रखा गया है। यह श्वास नली तथा फेफड़ों को फैलाने का कार्य करती है, साथ ही यह जमे हुए म्यूकस को भी लूज करती है जिसे उसे आसानी से बाहर निकाला जा सके। और जो दूसरी दवा है montelukast, ये ल्यूकोटेरिन एंटागोनिस्ट है जो ल्यूकोटेरिन को ब्लॉक करता है, साथ ही श्वास नली तथा नाक में जो सूजन है उसको कम करता है और एलर्जी कंडीशन को भी ठीक करने का कार्य करता है। इस तरह से ये दोनों ही दवाइयां मिलकर बीमारी को ठीक करने का कार्य करती है। अगर इस टेबलेट में इन दोनों दवाओं की स्ट्रेंथ की बात की जाए तो इसमें Acebrophylline दो सौ मिलीग्राम में तथा montelukast दस मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में होती है। और साथ ही जैसे आप सभी को पता है, यह दोनों ही दवा का मूल कंपोजिशन है। जब भी मेडिकल स्टोर पर हम खरीदने जाएंगे तो ये इस नाम से नहीं मिलके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम से मिल जाती है। तो ब्रांड नेम के बारे में हम जान लेते हैं। कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम जैसे कि Lasma A B tablet, Montek A B tablet, Telekast A tablet, Montemac A tablet तथा स्पिरोमोंट ए टेबलेट, ये इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको फ्रीली मिल जाएगी। इन सभी का जो कॉम्पोजिशन है वो Acebrophylline तथा montelukast ही होता है, इसलिए एक ही जगह दूसरी दी जा सकती है, सब्स्टिट्यूट की जा सकती है। अगर इसके प्राइस की बात करें कितने रुपए में मिल जाती है, तो सभी ब्रांड्स की अलग अलग प्राइस है, लेकिन जो एवरेज प्राइस है प्रति टेबलेट उसे हम जान लेते हैं। ये एक टेबलेट आपको पंद्रह रुपए की एम आर पी मिल जाती है और अगर इसकी दस टेबलेट की स्ट्रिप खरीदते हैं तो ये आपको एक सौ पचास रुपये में मिल जाएगी। और हो सकता है ये जो प्राइस है टाइम के अकॉर्डिंग थोड़ी बहुत चेंज हो जाए। अब अगर इस टेबलेट की यूजेस को जानते हैं, किन किन बीमारियों में ये lasma ab tablet प्रयोग लाई जाती है, तो जैसा कि हमने जाना था ब्रोंकोडायलेटर तथा ल्यूकोट्रिन एंटागोनिस्ट का कॉम्बिनेशन है, तो इसका मुख्यतः प्रयोग रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से जुड़ी हुई जो समस्या है, जो श्वास से जुड़ी समस्या है, उसके लिए किया जाता है। जो बीमारियां उसमें सबसे पहली बीमारी है अस्थमा।
यह एक प्रकार की बीमारी है जिसमें व्यक्ति के श्वास नली में तथा फेफड़ों में सूजन आ जाती है, जिस कारण से व्यक्ति को श्वास लेने में दिक्कत होती है, बहुत ज़्यादा खांसी चलती है, कफ भी होता है और कई बार म्यूकस भी जमा हो जाता है और कई बार ज़्यादा सीवियर स्थिति होने पर अस्थमा का अटैक भी आ जाता है। तो इस अस्थमा की बीमारी, जिसे हम दमा की बीमारी हिंदी में कहते हैं, इसको ठीक करने के लिए इसके ट्रीटमेंट में यह टेबलेट दी जाती है। कोई पेशेंट है जिसको C O P D, chronic obstructive pulmonary disease नाम की बीमारी है, यह भी एक फेफड़ों से जुड़ी बीमारी, इसमें फेफड़ों से वापस जो श्वास है बाहर फेंकने में मरीज को समस्या होने लगती है, जिस कारण से मरीज को श्वास लेने में समस्या होगी, बहुत ज़्यादा उसे खांसी चलेगी, म्यूकस जो फ्लेगम है वो जम जाएगा, श्वास लेते समय मरीज को गड़गड़ाहट की आवाज़ आएगी। ये कुछ समस्या के साथ में चेस्ट पेन भी हो सकता है। तो इस सी ओ पी डी के ट्रीटमेंट में भी इसका प्रयोग लिया जाता है। कोई व्यक्ति है जिसको कॉमन कोल्ड है, जिस कारण से नाक उसका बंद हो गया हो, छींकें उसको आ रही हो, तब भी इसका प्रयोग लिया जाता है। एलर्जी के कारण किसी को नाक बहना, श्वास कम आना या नाक में सूजन आना जैसी स्थिति हो गई हो, तब इसका प्रयोग लिया जा सकता है। और किसी व्यक्ति को ब्रोंकाइटिस नाम की बीमारी हो गई, जिसमें भी हमारी श्वास नली तथा फेफड़ों में किसी इन्फेक्शन के कारण सूजन आ जाती है, तो इस इसमें भी सपोर्टिव मेडिसिन के रूप में यह टेबलेट दी जा सकती है। साथ ही कोई व्यक्ति है जो स्मोकिंग करता है, धूम्रपान करता हो, चाहे वो बीड़ी पियो या सिगरेट पियो, उसके फेफड़ों में तथा जो ब्रोंकाई है, श्वास नली है, इसमें जमाव हो जाता है, सूजन आ जाती है, जिसका उसे शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ तथा खांसी चलने जैसी स्थिति होती है। तो इस दोनों को ही कम करने के लिए स्मोकर पर्सन जो है उससे भी यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा एडवाइस की जाती है। ओवरऑल अगर बात की जाए तो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से जुड़ी हुई किसी भी प्रकार की समस्या हो जिसमें श्वास लेने में दिक्कत आ रही हो, तो उसमें इस टेबलेट का प्रयोग डॉक्टर द्वारा किया जाता है। अगर यहाँ पे जाने इस टेबलेट के क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं, तो जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट उसमें व्यक्ति को नोजिया तथा वोमिटिंग होना, ये समस्या होगी। इसके अलावा सिरदर्द हो सकता है, डिजीनेस हो सकती है, थकान आए जैसा व्यक्ति को लगेगा, स्टमक अपसेट व्यक्ति को लग सकता है, हार्ट बर्न की मतलब आहार नाल में जलन उसे हो सकती है, पेट दर्द हो सकता है, साथ ही फ्लू लाइक सिम्टम्स उसे लग सकते हैं। ये कुछ समस्याएं इसके साइड इफेक्ट के तौर पर होती है। यदि ये समस्या आपको लगे तो तुरंत इस टेबलेट को लेना बंद करें, अपने डॉक्टर से मिलें। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इस टेबलेट की क्या डोज होती है, कितनी मात्रा में दी जाती है और किस उम्र के व्यक्ति को इसे दी जाती है। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि कोई बच्चा है जिसकी उम्र बारह साल से छोटी है तो उसे बिना डॉक्टर की सलाह ये टेबलेट नहीं दी जाएगी और ये जो डोज है उसकी एडजस्ट करके दी जाती है। यहाँ पे हम इसकी डोज एडल्ट को कितनी दी जाती है उसके बारे में जान लेते हैं। अगर एडल्ट के लिए इसकी डोज की बात की जाए तो उस समय व्यक्ति को दो सौ मिलीग्राम तथा दस मिलीग्राम कॉम्बिनेशन की जो टेबलेट है ये एक ही टेबलेट दिन में दी जाती है, पूरे दिन में एक टेबलेट दी जाएगी। और यदि कोई व्यक्ति है जिसको ज़्यादा समस्या हो रही है तो डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर दिन में दो टेबलेट भी दे सकते हैं। और जो इसका सामान्य ड्यूरेशन रहता है वो कोई एलर्जी कंडीशन हो या कॉमन कोल्ड हो तो उसे पाँच से सात दिन तक दिया जाता है। और अगर यदि किसी व्यक्ति को अस्थमा है या सी ओ पी डी की समस्या तो हो सकता है एक महीने उससे ज़्यादा भी दिया जा सके, क्योंकि जो डोज की ड्यूरेशन रहती है वो पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग डिसाइड की जाती है। और यदि किसी व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा खांसी चल रही है या फ्लेगम है, म्यूकस भरा हुआ है, तो हो सकता है कुछ सपोर्टिव कफ सिरप भी इसके साथ में दे दे, तो वो भी इसके साथ आप लेते रहें। तो इस तरह से इसकी डोज मरीज को दी जाती है। और यह टेबलेट खाने के पहले या खाने के बाद कभी भी ली जा सकती है, साथ ही सुबह शाम दोनों ही समय में कभी भी ली जा सकती, कोई समस्या नहीं है। तो दोस्तों ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने Acebrophylline तथा montelukast कॉम्बिनेशन की टेबलेट के बारे में बता दी है। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आप तक पहुंची होगी, सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। वीडियो को यहीं खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।